हाय गाइस मैं अभिनव, आप देख रहे हैं tech at 6। Welcome back to my channel guys. So guys, summer sale आ गई है फ्लिपकार्ट पे, अमेजोन पे यार स्मार्ट वॉचेस पे काफ़ी अच्छी अच्छी डील मिल रही है। वैसे तो बहुत सारे स्मार्ट वॉचेस है जिस पे डील अच्छी अच्छी मिल रही है, बट यहाँ पे ना मैंने कुछ लिस्ट बनाई है जो मैं आप लोगों को बताऊंगा, जो मुझे लगती है वैल्यू फॉर मनी है, जो मैंने यूज़ किया हुआ है, जो रिव्यूज़ जिसके अच्छे हैं, सबको कलेक्ट करके, सारे डेटा को कलेक्ट करके मैंने यहाँ पे एक लिस्ट बनाया है। Under 1500, under 2000, under 3000, under 5000, आपको सारे प्राइस रेंज के स्मार्ट वॉचेस के बारे में बताऊंगा कि किसमें इसमें अच्छी डील्स है। एंड गाइस मैं ये नहीं बता रहा हूँ इसमें कि फ्लिपकार्ट में या अमेजोन में है, बाय लिंक मैं नीचे दे दूंगा, आप जाके चेकआउट कर लेना। आपको सारे जो जो मैं वॉच के नाम बताऊंगा सारे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे लिंक मिल जाएंगे, तो चेकआउट जरूर करना। तो यार स्टार्ट करते हैं यहाँ पे अंडर 1500 स्मार्ट वॉचेस जो मुझे लगती है यार काफ़ी अच्छी रहने वाली है, काफ़ी अच्छी डील है। तो गाइस उसमें सबसे पहले नंबर पे है Beat Xp Unbound Neo. Guys AMOLED display देखने को मिल रहा है इसमें, आपको ब्लूटूथ कॉलिंग देखने को मिल रही है। यहाँ पे इसकी बॉडी पॉलीकार्बोनेट की है, काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट है। गाइस यूआई मुझे पर्सनली इसका काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा है एंड ब्लूटूथ कॉलिंग ना काफ़ी सीमलेसली काम करती है। 1.8 इंचेस की डिस्प्ले होने वाली है, यहाँ पे आपको 60 हर्ट्ज का डिस्प्ले देखने को मिल रहा है। गाइस काफ़ी कमाल का डील रहने वाला है एंड इसका प्राइस ना 1400 समथिंग पे है। बाय लिंक नीचे दे दूंगा, ये ज़रूर चेकआउट करना अगर आपका बजट 1500 है तो। सो, दूसरे नंबर पे है यहाँ पे Noisefit Twist। Guys 1.38 इंचेस के साथ आता है, IP68 देखने को मिलता है। गाइस बिल्ड क्वालिटी भी अच्छी है प्राइस को कंसिडर करूँ तो। एंड गाइस नॉइस का जैसा आप जानते हो यूआई होता है, हल्का सा डेफिनेटली यहाँ पे लैग करता है बट बहुत ज़्यादा लैगी नहीं है गाइस। ये भी 1500 के अंदर ना काफ़ी अच्छी डील है, 1499 में मिल रहा है। बाय लिंक नीचे दे दूंगा, जाके चेकआउट जरूर करना। तीसरे नंबर पे है यार फायर बोल्ट का Phoenix pro या फायर बोल्ट का फिनिक्स भी ले सकते हो गाइस। दोनों ही स्मार्ट वॉचेस ना 1500 से थोड़ा सा ऊपर है, 1500 1600 के अराउंड मिल रहा है। ऑफर के साथ आपको 1500 के अंडर मिल सकता है। बिल्ड क्वालिटी यार काफ़ी ज़्यादा कमाल की है, मेटल की बिल्ड है, 1.38 इंचेस की डिस्प्ले है। तो अगर आपको एक प्रीमियम दिखने वाला स्मार्ट वॉच चाहिए ना गाइस, Phoenix pro की तरफ जाओ, काफ़ी प्रीमियम दिखता है। स्पोर्ट्स मोड 120 दे रखे हैं, सेंसर्स दे रखा है। हाँ इसमें एस पी ओ टू वाला जो है उतना डेडिकेटेड नहीं है बट गाइस 1500 के अंदर कमाल का डील है, एकदम स्टील डील है। Okay now let's talk about under 2000। Guys सबसे पहला अगर आप राउंड डायल स्मार्ट वॉच ढूंढ रहे हो प्रीमियम बिल्ड क्वालिटी के साथ, go for Boult Rover Pro. Single chip Bluetooth calling देखने को मिलती है, 1.43 इंच का एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलता है, 1000 निट्स की ब्राइटनेस है। गाइस यूआई काफ़ी कमाल का है एंड जो ये परफॉर्म करता है ना गाइस, बोल्ट का रोवर मैंने यूज़ किया था, रोवर प्रो यूज़ किया, यार दोनों ही काफ़ी अच्छा स्मार्ट वॉच है। तो या तो अगर आपको बोल्ट का रोवर मिल जाता है तो अच्छा है, बोल्ट का रोवर प्रो मिल जाता है गाइस काफ़ी कमाल का है, आंख बंद करके आप इसे ले सकते हो। इसका प्राइस यार 2100 2000 के बीच में फ्लक्चुएट करते रहता है, तो आप जाके चेकआउट जरूर करना। बोल्ट रोवर भी काफ़ी अच्छा स्मार्ट वॉच है। सो गाइस दूसरे नंबर पे यहाँ पे फायर बोल्ट का Gladiator smart watch and guys ये 2000 में मिल रहा है आपको। बाय लिंक वैसे मैं फिर से बता रहा हूँ नीचे दे दूंगा, जाके चेकआउट करना। अमेजॉन में, फ्लिपकार्ट में आप मैं बाय लिंक दे दूंगा, आप जाके देख लेना। गाइस काफ़ी कमाल का स्मार्ट वॉच है एंड यहाँ पे ना बिल्कुल एप्पल वॉच जैसी आपको लुक देखने को मिलती है, जो अल्ट्रा सीरीज है एप्पल वॉच की उसके जैसा। 1.96 इंच का एचडी डिस्प्ले देखने को मिलता है गाइस, 1.96 काफ़ी बड़ा डिस्प्ले है। तो आपको एक बड़ी डिस्प्ले वाला वॉच चाहिए ना, स्मूथ यूआई चाहिए, गो फॉर फायरबोल्ट ग्लैडिएटर। अच्छा डील रहेगा। स्क्वायर डायल में ब्लूटूथ कॉलिंग देखने को मिलती है, 123 स्पोर्ट्स मोड देखने को मिलता है, तो ये अच्छा डील रह सकता है डेफिनेटली। अगर आप स्क्वायर डायल में बड़ा डिस्प्ले वाला अंडर 2000 स्मार्ट वॉच ढूंढ रहे हो, गो फॉर फायरबोल्ट ग्लैडिएटर। नीचे बाय लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। इस तीसरे नंबर पे अगर आप लाइक एमोलेड डिस्प्ले वाला 2000 के अंदर स्मार्ट वॉच ढूंढ रहे हो तो guys Beat Xp Vega X smart watch यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। 2000 से थोड़ा ऊपर प्राइस है, 2100 समथिंग का होगा, तो यार इसको 2000 के अंदर ही मानेंगे। काफ़ी कमाल का स्मार्ट वॉच है, एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलती है गाइस, डिस्प्ले इसकी काफ़ी कमाल की है, यूआई अगेन यार काफ़ी अच्छा है, काफ़ी आपको लाइक इंटरैक्टिव यूआई देखने को मिलता है एंड एक्सपीरियंस ओवरऑल अच्छा मिलेगा। कलर्स अच्छे हैं, AMOLED display, always on display देखने को मिलता है, ब्लूटूथ कॉलिंग दे रखी है, अच्छे से वर्क करती है। तो भाई 2000 आपका अगर बजट है, अगर आपको अच्छी बिल्ड क्वालिटी वाला एमोलेड डिस्प्ले वाला स्मार्ट वॉच चाहिए then go for Vega X। यार काफ़ी कमाल का स्मार्ट वॉच है। यहाँ पे आपको ब्लूटूथ 5.3 देखने को मिलता है ब्लूटूथ कॉलिंग के मामले में, एआई वॉइस असिस्टेंट है, स्पोर्ट्स मोड काफ़ी अच्छे दे रखे हैं, 100 प्लस स्पोर्ट्स मोड दे रखे हैं, तो भाई काफ़ी स्टील डील होने वाला है, तो इसको भी आप चेकआउट जरूर करना, बाय लिंक नीचे दे दूंगा। Let's start with under 3000 smart watches जो डील अच्छी मुझे लगी है। सबसे पहला नंबर पे फायरबोल्ट विजनरी, आपको इनबिल्ट स्टोरेज देखने को मिलती है, म्यूजिक स्टोर कर सकती हो, टी डब्ल्यू एस कनेक्शन देखने को मिलती है। ये सब का मैंने जो भी स्मार्ट वॉच बताई है ना, तो सब का नहीं but most of the smart watch का मैंने रिव्यू कर रखा है, यूज सारे किए हैं, तो आप इस वीडियो पे भरोसा कर सकते हो। तो यार फायरबोल्ट विजनरी आपको 3000 के अंदर मिल रही है, इवन 2800 समथिंग में मिल रही है जब मैंने लास्ट चेक किया था। तो डेफिनेटली यार स्टील डील है फायरबोल्ट विजनरी, काफ़ी पॉपुलर स्मार्ट वॉच है, आप जाके चेकआउट कर सकते हो। Even Fire Boltt Visionary plus pro ultra जो भी कह लो आने वाला है, लाइक ये सेल के बाद लॉन्च करेगा फायरबोल्ट, तो वो उसका भी रिव्यू मेरे पास चैनल पे आ जाएगा। तो यार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना अगर आपको रिव्यू देखना है लॉन्च डे के दिन। बट गाइस फायरबोल्ट विजनरी काफ़ी अच्छा स्मार्ट वॉच है, एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलता है, टी डब्ल्यू एस कनेक्शन है जैसा कि मैंने कहा, इनबिल्ट स्टोरेज है, काफ़ी फीचर्स अच्छे अच्छे दे रखे हैं, रोटेटिंग क्राउन देखने को मिलता है, तो डेफिनेटली आप इसे चेकआउट कर सकते हो, बाय लिंक नीचे दे दूंगा। अगर आपको अच्छी बिल्ड क्वालिटी वाला 3000 के अंदर एक राउंड डायल स्मार्ट वॉच चाहिए then guys Fire Boltt Dagger, ये मैं अभी भी यूज़ कर रहा हूँ एंड फायरबोल्ट डैगर यार काफ़ी कमाल का स्मार्ट वॉच है, ब्लूटूथ कॉलिंग स्मार्ट वॉच है, एमोलेड डिस्प्ले है, कलर्ड ऑलवेज ऑन डिस्प्ले है, तो ये काफ़ी ओवरऑल ना अच्छा पैकेज के साथ आता है, एकदम प्रीमियम बिल्ड है। एंड गाइस अगर इसका आप सिल्वर वाला वर्जन लोगे ना तो यार कमाल हो जाएगा, काफ़ी कमाल का दिखता है, तो डेफिनेटली आप इसे भी कंसिडर कर सकते हो। एंड ये भी आपको 3000 के अंदर वही 2900 से 3000 के बीच में वेरी करेगा, आपको मिल रहा है, काफ़ी अच्छा डील रहने वाला है, आप जाके चेकआउट जरूर करना। तो गाइस तीसरे नंबर पे Boat wave connect, काफ़ी पुराना स्मार्ट वॉच है बट काफ़ी रिलायबल है, 3000 के अंदर मिल रहा है। वैसे ही यूजुअली भी 3000 के अंदर मिलता है। ये स्मार्ट वॉच काफ़ी अच्छा है, काफ़ी अच्छी साउंड फीडबैक भी होती है चार्जिंग के टाइम ये वगैरह, ब्लूटूथ कॉलिंग दे के रखी है, एमोलेड डिस्प्ले नहीं है बट गाइस अगर आपको एक अच्छी ब्लूटूथ कॉलिंग वाली स्मार्ट वॉच चाहिए, रिलायबल चाहिए, रिलायबल स्मार्ट वॉच चाहिए, इवन आपको लाइक ट्रैकिंग वगैरह करनी है ना, लाइक स्पोर्ट्स की, जिम जाते हो, तो डेफिनेटली Boat wave connect को आप कंसिडर कर सकते हो। बाय लिंक नीचे दे दूंगा, 3000 के अंदर मिल रही है, काफ़ी अच्छा डील है। तो गाइस अब बात करते हैं अंडर 4000 स्मार्ट वॉचेस की। तो यहाँ पे पहले नंबर पे है Boat Lunar Connect Pro। Guys AMOLED display है, बिल्ड क्वालिटी काफ़ी तगड़ी है, ट्रैकिंग काफ़ी अच्छी कर कर देता है। तो अगर आपको एक ब्लूटूथ कॉलिंग स्मार्ट वॉच चाहिए जिसकी ट्रैकिंग अच्छी हो, स्पोर्ट्स मोड यार 700 प्लस एक्टिव स्पोर्ट्स मोड देखने को मिलते हैं, बहुत सारे स्पोर्ट्स मोड है। एंड यहाँ पे ना आपको लाइक इसकी जो ट्रैकिंग एंड ओवरऑल मुझे काफ़ी अच्छी लगी है, डेडिकेटेड सेंसर्स दे रखा है, बिल्ड क्वालिटी अच्छी है, लुक काफ़ी कमाल का है। अपोलो 3.5 इसमें प्रोसेसर देखने को मिलता है फॉर दैट स्मूथ स्क्रॉलिंग, तो इसकी जो यूआई है वो भी काफ़ी स्मूथ है। चार्जिंग सपोर्ट करता है, 30 मिनट में फुल चार्ज कर देगा, तो ये यार काफ़ी अच्छी चीज़ है। तो डेफिनेटली यार अंडर 4000 आप इसे कंसिडर कर सकते हो। बाय लिंक नीचे दे दूंगा, काफ़ी कमाल की स्मार्ट वॉच है, मैंने यूज़ की है। वैसे अभी Boat wave connect plus भी आ रहा है एंड ये सिर्फ 2000 का रहने वाला है। इसका जो मैंने प्री लॉन्च रिव्यू मैं बना चुका हूँ, लॉन्च के दिन इसकी रिव्यू मिल जाएगी आपको। तो यार सब्सक्राइब जरूर कर लेना अगर आप रिव्यू मिस नहीं करना चाहते हो। तो जल्दी से यार लिस्ट में आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं सेकंड स्मार्ट वॉच की अंडर 4000। तो गाइस वो है Fire boltt Invincible Plus। Guys अभी हाल ही में मैंने रिव्यू किया, आप जाके चेकआउट कर सकते हो। काफ़ी कमाल की स्मार्ट वॉच है। अगर आपको एक लग्जरियस स्मार्ट वॉच चाहिए ना, लक्स एडिशन का स्मार्ट वॉच है, काफ़ी कमाल की, आपको मेटल की बेल्ट देखने को मिलती है, इनबिल्ट स्टोरेज है, काफ़ी सारे आप सॉन्ग्स लोड कर सकते हो, टी डब्ल्यू एस पेयरिंग देखने को मिलती है, डेडिकेटेड सेंसर दे रखा है भाई, स्पोर्ट्स मोड काफ़ी दे रखे हैं। तो एक कमाल का लाइक बिल्ड क्वालिटी वाइज तो मुझे पर्सनली काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा था। एंड ओवरऑल ना यार अगर आपको एक अच्छा प्रीमियम लग्जरी एडिशन का स्मार्ट वॉच चाहिए then definitely Fire boltt Invincible Plus के तरफ आप जा सकते हो। एंड ये आपको 3999 में मिल रहा है, वैसे ये 4500 का है, 3999 में मिल रहा है, तो एकदम स्टील डील है। ब्लूटूथ कॉलिंग है डेफिनेटली इसमें, तो जाके चेकआउट जरूर करना। एंड गाइस बोनस है, अगर आपको अंडर 5000 स्मार्ट वॉचेस चाहिए तो उसका ना बाय लिंक दे दूंगा, अंडर 5000 टाइटल के नीचे आपको बाय लिंक मिल जाएगी, जो मुझे लगता है अंडर 5000 काफ़ी अच्छा डील रहने वाला है, क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा बन गया है, तो इसलिए मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। गाइस ये जो भी लिस्ट बनाई है यार, मैंने पर्सनल यूज़ किया स्मार्ट वॉचेस को तब बनाया है, अच्छे रिव्यूज़ है इसके तब बनाए हैं, तो डेफिनेटली यार आंख बंद करके आप मेरे लिस्ट में से कोई भी स्मार्ट वॉच को आप पिक कर सकते हो, जिस प्राइस में मिल रहा है ना, वैल्यू फॉर मनी रहने वाली है। आप लोग बताओ यार आपको कौन सा अच्छा डील मिला है फ्लिपकार्ट में या अमेजोन में, नीचे कमेंट करके जरूर बताना। वीडियो यहाँ तक देख लिया है, अच्छा लगा लाइक कर देना, चैनल में नए हो सब्सक्राइब करो। मिलते हैं अगली वीडियो में।